सालों से आईफोन की डिजाइन और उनका एक डालोग बेस्ट आईफोन एवर मेट, दा मोस्ट पावरफुल आईफोन एवर, बिलकुल कॉंस्टेंट है मतलब जो नया आईफोन आया है वो सबसे अच्छा है और सबसे ताकतवर भी है लगता है जनता इससे बोर हो चुकी है, उकता गई है ये पढ़कर आईफोन के कदरदान नाराज हूँ, उसके पहले आपकी जान लीजे कि ऐसा हम नहीं कह रहे बलकि एपल के फाउंडर स्टीव जॉब्स की बेटी इव जॉब्स कह रही है उन्होंने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक मीम शेर किया है इस मीम में देखा जा सकता है कि एक शक्स ठीक उसी तरह का नया शर्ट खरीद रहा है जैसे उसने पहले से पहन रखा है मीम में कैप्शन है आइफोन 13 से आइफोन 14 पर अपग्रीट करता हुआ मैं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आइफोन 13 और आइफोन 14 की डिजाइन में कोई भी बदलाव नहीं किया गया है वैसे सिर्फ इव जॉब सी नहीं बलकि टेक कम्यूनिटी के कई जानिमाने चहरे भी नए आइफोन का खुब मजाग उड़ा रहे हैं गोमजी नम से ट्विटर यूजर ने आइफोन X से लेकर आइफोन 15 तक के लिए एक जैसे स्पाइडर मैन ट्वीट किये उन्होंने लिखा सारे आइफोन एक जैसे होते हैं एपल के पर्यावरण बचाने के मुद्दे पर ट्विटर यूजर मुकुष शर्मा ने लिखा कहीं अब डबबा भी गायब ना हो जाए दरसल एपल ने अपने आइफोन से पहले हेटफोन और उसके बाद चार्जर भी गायब कर दिया था आपको बताते चलें कि पिछले कई सालों से आइफोन एक से डिजाइन एलिमेंट पर अपने फोन पेश कर रहा है इस साल भी लॉंच किये गए चार में से दो मॉडल पुराने नौच बाले डिजाइन के साथ आएंगे हाला कि आइफोन 14 प्रो और आइफोन 14 प्रो मैक्स में नौच को सॉफ्टवेर की मदद से छुपा दिया गया है कंपनी ने इसको नाम दिया है डायनमिक आइसलैन इसे लेकर भी सोशल मीडिया पर खोब मज़ेदार रियक्शन्स मिल रहे हैं